हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha care channel. Comment section में आप लोगों का एक कॉमन सवाल रहता है कि अगर किसी महीने में आपका पीरियड्स आने के दौरान आपको लाइट Spotting या फिर Light Bleeding हुआ तो इसका मतलब क्या है, और अगर आपको लाइट Spotting या फिर ब्लीडिंग होता है उस महीने में तो आप उसको क्या समझें और क्या ये प्रेगनेंसी हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। हर किसी महिला का जो पीरियड साइकिल लेंथ होता है वो डिफरेंट होता है। हर महिला का मंथ टू मंथ जो पीरियड्स आता है वो भी डिफर करता है, यानी कि उसमें भी अंतर हो सकता है। किसी किसी महीने में आपका हेवी ब्लीडिंग हो सकता है, किसी किसी महीने में आपका Light Bleeding भी हो सकता है, और कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपका पीरियड्स टोटली मिस हो जाता है या फिर दस पंद्रह दिन लेट भी हो सकता है। लेकिन अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही होती है और उस महीने में आपको लाइट Spotting या फिर Light Bleeding देखने को मिले तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये जो लाइट Spotting या फिर ब्लीडिंग कहीं इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग तो नहीं है, या, या फिर आप उस ब्लीडिंग को इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग समझे या फिर पीरियड समझे, और अगर वो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग था तो क्या आपको प्रेगनेंसी टेस्ट लेना चाहिए। इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ Spotting होता है और उसका जो कलर होता है वो लाइट पिंक हो सकता है या फिर पिंकिश Spotting हो सकता है। इसका कि ड्यूरेशन एक से तीन दिन तक हो सकता है। ये जो ब्लीडिंग होता है वो ऑन एंड ऑफ होता है, यानी कि एक दो बार Spotting हो गया उसके बाद चार पाँच घंटे तक तो आपको कुछ भी नहीं लगेगा, फिर उसके बाद थोड़ा बहुत Spotting हो गया लाइट और उसके बाद थोड़ा बहुत Spotting हो गया, ऐसे करके एक से तीन दिन तक आपके साथ हो सकता है। और इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के दौरान आपको पैड यूज़ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होता है और इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के दौरान ब्लीडिंग तो होता ही नहीं है, आपको क्लॉटिंग्स भी नहीं होता है और कोई भी टिश्यू या फिर म्यूकस भी पास नहीं होता है। और ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग जो होता है वो आपके पीरियड्स के चार पाँच दिन के बाद या फिर जिस वीक आप अपना पीरियड्स एक्सपेक्ट कर रही होती हैं उसी वीक में ही आपको देखने को मिल सकता है। तो चलिए हम जानते हैं कि अगर ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग नहीं है तो किस वजह से आपको यह Light Bleeding या फिर Spotting देखने को मिल रहा है। तो पहले हम जानते हैं कि आप इसे Light Bleeding कैसे मानेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप अपने पीरियड साइकिल लेंथ को अच्छे तरह से समझ रहे होंगे। आपका पीरियड का ब्लीडिंग का टाइम नॉर्मल से कम है, यानी कि सपोज पहले आपको चार से छः दिन तक ब्लीडिंग हो रहा होता है, लेकिन इस महीने आपको सिर्फ दो तीन दिन का ब्लीडिंग होके रुक गया है, या फिर अगर हर महीने के तुलना में इस बार आपने बहुत ही कम पैड यूज़ किए हैं, या फिर बहुत सारे महिलाओं को एक दो दिन के लिए बहुत ही ज़्यादा हैवी फ्लो होता है, उसके बाद धीरे धीरे उनका फ्लो कम हो जाता है, लेकिन इस बार जो स्टार्टिंग का जो एक दो दिन है उसमें सिर्फ लाइट Spotting या फिर Light Bleeding ही देखने को मिल रहा है, तो आप उसको Light Bleeding मान सकते हैं। कब Light Bleeding होने के पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं, उनमें से पहला है स्ट्रेस। अगर आप इस दौरान कुछ चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं, आपके वर्क प्रेशर को लेकर या फिर आपको पर्सनल लाइफ को लेकर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहे होंगे, तो आपका पीरियड लाइट आ सकता है। इसके अलावा अगर आपका हार्मोन में थोड़ा बहुत इरेगुलरिटी आ गया है तो इसके वजह से भी आपको लाइट पीरियड देखने को मिल सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा वेट लॉस किए हैं, आपके शरीर में फैट के कमी के होने के वजह से आपका ओवुलेशन डिले हो सकता है या फिर इस महीने आपका ओवुलेशन हुआ ही नहीं, जिसको कि हम एनोवुलेटरी साइकिल बोलते हैं, तो इसके वजह से भी आपका ब्लीडिंग और आपका जो पीरियड साइकिल लेंथ और इस पीरियड के दौरान आपको Light Bleeding देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप पहली बार बर्थ कंट्रोल यूज़ कर रहे हैं या फिर कुछ दिनों से बर्थ कंट्रोल पिल यूज़ कर रहे थे तो आपका जो यूट्रस का लाइनिंग है वो भी थीन बनता है, यानी कि पतला बनता है, इसीलिए भी आपको लाइट Spotting या फिर Light Bleeding देखने को मिल सकता है। अगर आप इस महीने बहुत ही ज़्यादा वर्कआउट किए हैं या फिर ज़्यादा एक्सरसाइज किए हैं तो इसके वजह से भी आपका पीरियड लाइट आ सकता है। इसके अलावा और भी कुछ मेडिकल कंडीशन हो सकते हैं जिसके वजह से आपका पीरियड लाइट आ सकता है, जैसे कि थायराइड की वजह से या फिर पीसीओएस या फिर पीसीओड यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम या फिर पॉलीसिस्टिक ओवरियन डिजीज़ की वजह से या फिर पेरीमेनोपॉज, इसके वजह से भी आपका पीरियड लाइट आ सकता है। अगर एक या दो महीने के लिए आपका पीरियड लाइट आता है तो इसमें ज़्यादा कंसर्न होने के बात नहीं है, लेकिन अगर आपका पीरियड छः सात महीने के लिए लाइट आ रहा है जो कि आपके साथ यूजुअली नहीं होता है, तो इस केस में आपको एक बार अपने गायनेकोलॉजिस्ट या फिर डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। सो और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए stay healthy and stay happy.